सम्राट चौधरी जी का एज अभी विवाद के घेरे में है, उनका सर्टिफिकेट भी अभी विवाद के घेरे में है। Half deputy chief minister plus half deputy chief minister is equal to deputy chief minister. अस्सी करोड़ इस देश में गरीबी से कर रहे हैं हाहाकार, आ 120 करोड़ बेरोजगार। गारंटी रेलवे में थी लालू जी की, नब्बे हजार करोड़ का मुनाफा दिया और छप्पन हजार करोड़ बिहार में इन्वेस्ट किया। ये झंडी दिखाने वाला प्रधानमंत्री जी है, ये प्रधानमंत्री जी काम करने वाला नहीं, झंडी दिखाने वाले।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं DTW 24 news और मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हम मौजूद हैं आरजेडी कार्यालय में। हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव है, इनसे ही बात करेंगे। कल जो है सम्राट चौधरी एक बार तेजस्वी यादव पे फिर से हमलावर हुए। उन्होंने कहा कि उन, उनकी उम्र नहीं हुई उतनी बार हम अपनी सदन में गुजार चुके हैं। और दूसरी तरफ ये भी बात कहे हैं कि तेजस्वी यादव का दूध का दांत अभी टूटा नहीं है। क्या कहिएगा?
बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और जन जन के नेता और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी एक पिता हैं, एक पुत्री के पिता हैं, बिहार के नेता प्रतिपक्ष हैं।
हम्म।
दो दो बार उप मुख्यमंत्री और दो दो बार नेता प्रतिपक्ष। सम्राट चौधरी जी का एज अभी विवाद के घेरे में है, उनका सर्टिफिकेट भी अभी विवाद के घेरे में है। असल एज कितना है वह बताने के लिए कई तरह के टेस्ट से गुजरना पड़ेगा, क्योंकि अंडर एज में भी मंत्री ही बने हैं, अंडर एज में मंत्री बने हैं, तो आप सोच लीजिए कितने उम्र के हैं।
हम्म। तो, तो कह रहे हैं ना, जितनी हम जितनी उनकी उम्र नहीं है उतनी हम सदन में गुजार चुके हैं।
अब तो बता, आप उसे हम तो बता दें कि जब चौंतीस साल जिस पैंतीस साल उम्र के तेजस्वी जी हैं और उतना उम्र अगर सदन में गुजारे हैं, ज़रा पता कर लीजिए कितना दिन सदन में गुजारे हैं। पंद्रह साल से जो व्यक्ति को चुनाव नहीं जीता हो तो पंद्रह साल तो ऐसे ही समाप्त हो गया। और इधर जो है भाजपा के असीम कृपा से बड़बोलापन होने के कारण, बहुत तरह का संसदीय व्यवहार आचरण करने के कारण भाजपा ने उनको स्थापित किया। तो भारतीय जनता पार्टी जब स्थापित कर दी, चूँकि व्याकुल मत होइए, आपस लीजिए, दो की जोड़ी है, एगो कहता व्याकुल मत होइए, एक कहता कि आपस लीजिए, ये दो की जोड़ी half deputy chief minister plus half deputy chief minister is equal to deputy chief minister. तो अब तो सबको पता है, आप जानते भी हैं बढ़िया से, भारतीय जनता पार्टी का नया अवतरण है ये। भाजपा जो थी कैलाशपति मिश्रा जी की, ठीक है, आज हाशिए पर है सुशील मोदी जी, बेचारा कुछ कुछ बोलते रहते हैं। अब तो उनको राज्यसभा में नहीं भेजा बेचारा के एम्बुलेंस भी नहीं बनाएगा, अब तो बेरोजगारे रहेंगे वो मोटा मोटी।
तो इन लोगों की जो बात आप कह रहे हैं तो कल्पना कर लीजिए कि वो कितने उम्र के हैं, जिनका डिग्री का ब्रह्मांड में कोई विश्वविद्यालय ही नहीं है। हम नहीं खाली बोले हैं, जनता दल यू का एक आदमी जो खूब बोलता नहीं है आंख ऊपर नीचे करके, वो कई बार बोल चुका है कि ब्रह्मांड में विश्वविद्यालय ही नहीं है जहाँ से सर्टिफिकेट लिए हैं। तो समझिए कितना संसदीय जीवन है। अगर लंबा संसदीय जीवन होता तो अब व्यवहारिक भाषा इनकी ना होती या संसदीय ना होती।
आप लोग परिवारवाद पे बोलते हैं कि मोदी जी का परिवार अडानी और अंबानी है सिर्फ, लेकिन अभी जितने भी बीजेपी और एनडीए के हैं सभी लोग अपने नाम के आगे मोदी परिवार लिखे हैं।
अच्छा, 80 करोड़ इस देश में गरीबी से कर रहे हैं हाहाकार, आ 120 करोड़ बेरोजगार, आ 120 करोड़ महंगाई से लाचार, और फिर भी मोदी जी कह रहे हैं कि हमारा परिवार।
मोदी जी कह रहे हैं, मोदी जी के साथ साथ बीजेपी वाले भी और एनडीए वाले अपने नाम के आगे लगा लिए हैं मोदी परिवार।
ये कैसा परिवार, ये कैसा, ये कैसा, ये कैसा परिवार, ये कैसा परिवार जहाँ किसानों के लिए किले बिछाई जा रही है। किसान परिवार नहीं है क्या? युवा इस देश का परिवार नहीं क्या जो दर दर की ठोकरें खा रहा है बेरोजगारी के लिए, नौकरी के, बेरोजगारी के कारण, नौकरी के नहीं मिलने के कारण? हाँ, 80 करोड़ लोग को राशन आप ही दे रहे हो। वो जो गरीबी से हाहाकार कर रहे, कह रहे कि अब राशन हम दे रहे हैं, 80 करोड़ को खिला रहे हैं, तो 80 करोड़ जहाँ गरीबी से कर रहे हैं हाहाकार, आ 120 करोड़ इस देश में है बेरोजगार, आ 120 करोड़ महंगाई से है लाचार, और फिर भी करे मेरा परिवार। माफ करना, ऐसे परिवार के आप परिवार होने का अगर दावा करते हैं तो देश की जनता माफ नहीं करेगी।
मोदी जी आज दूसरी बार फिर से वो बिहार में पहुंचे हैं अपनी रैली में। वहीं पे देखा जाए तो नीतीश कुमार उनकी रैली में शामिल नहीं हुए हैं। और इस बार जो है कि 4000 करोड़ सड़क, गैस और आईटी सेक्टर का वो योजना का लेकर शिलान्यास करने निकले हैं,
सब अधूरा, ये सब अरे भाई ये सब आधा अधूरा, सब आधा अधूरा, कोई पूरा हुआ काम है बता दीजिए। पहले औरंगाबाद आए
तो वहाँ भी दिए योजना और शिलान्यास का।
तो अब बताइए कि जो बख्तियारपुर, बख्तियारपुर से जो जाती है रजौली झारखंड जाने वाली, बनबो ने किया, उद्घाटन कर दिए। सेठ का कहीं शिलान्यास करते हैं प्रधानमंत्री, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा देश का।
आज फिर से निकले हैं तो आज 4000 करोड़ का सड़क और गैस और आईटी,
तो कौन कह, आप जरा पता करिए ना, जो लालू जी के समय में जो मान परिवर्तन, दोहरीकरण, गेज से मीटर गेज से फिर परिवर्तित किया गया, वो सब कम्मा है, इनका कुछ है ये नहीं है। रेलवे लाइन का दोहरीकरण का, गेज से मीटर में परिवर्तित करने का, अमान परिवर्तन का, इलेक्ट्रिफिकेशन का, ये सब
लेकिन फिर भी तो सब मोदी जी को ही ना ला रहा है। कह रहे हैं कि मोदी जी सब गारंटी के वादा पूरा किए हैं, जो वादा किए हैं वो पूरा किए हैं।
कहा कहा तो मोदी जी, मोदी जी की, मोदी जी की गारंटी है कि रेलवे चला गया घाटे में, मोदी जी की गारंटी है कि रेलवे चला गया प्राइवेट सेक्टर में। गारंटी रेलवे में थी लालू जी की, नब्बे हजार करोड़ का मुनाफा दिया और छप्पन हजार करोड़ बिहार में इन्वेस्ट किया।
इंजन कारखाना, चक्का कारखाना, डीजल इंजन कारखाना, किसका देन है बता दो। उसके बाद कुछ हुआ है तो बता दो।
करते रहे ना, बिहार में अभी दूसरी बार निकले, अभी वो अभी तीन तारीख को अमित, नौ तारीख को अमित बोल रहे हैं हम डरने वाले में से थोड़ी हैं।
कहा अच्छा अच्छा तो आता चुना डर, अरे भाई ये जो जन विश्वास रैली की सफलता ने नींव हिला दी है भाजपा की दिल्ली तक की, पूरी नींव हिली हुई है।
अच्छा,
प्रधानमंत्री को बार बार आना पड़ रहा है, आने से कुछ होगा नहीं। ये फूके
यानी कि आप कह रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डर गए हैं जनविश्वास रैला से,
तो डर रैला है तो डरे हैं तब ना बार बार आ रहा है, देख नहीं रहे हैं, कुछ मिलना है।
वो तो शिलान्यास और योजना का उद्घाटन करने आ रहे हैं।
अरे ये तो घर ही से करते थे पहले, ये झंडी दिखाने वाला प्रधानमंत्री जी है, ये प्रधानमंत्री जी काम करने वाले नहीं, झंडी दिखाने वाले।
क्या कहिएगा, नीतीश कुमार फिर से आने की उम्मीद लगाए हैं आरजेडी में, आप लोग फिर से उनका स्वागत कीजिएगा क्या? उनकी पूरा आप मनोकामना कर रहे हैं कि जल्दी से ठीक हो जाए, वो स्वस्थ रहे,
अच्छा अच्छा बताइए, एक नागरिक होने के नाते बिहार के तकनीकी तौर पर जो मुख्यमंत्री हैं बिहार के, उनके प्रति आदर का भाव हमारा कर्तव्य है। माननीय मुख्यमंत्री, हम माननीय मुख्यमंत्री जी स्वस्थ हों तो अच्छी बात है ना, दीर्घायु हो, स्वस्थ हो।
यानी कि आप स्वागत कर रहे हैं नीतीश कुमार
नीतीश जी, नीतीश नीतीश जी, नीतीश जी, नीतीश जी, नीतीश जी हो तो कुशवाहा का टिकट काट करके फिर देते डॉक्टर को।
आना चाहेंगे नीतीश कुमार एक बार फिर से आरजेडी में शामिल होंगे तो आप लोग एक्सेप्ट कीजिएगा, स्वागत कर रहे हैं उनको,
हम नीतीश जी हैं कहाँ? इसलिए कहते कि नीतीश जी लौट जाए, वो नीतीश जी जो पूरा
यानी कि आप लोग मतलब उम्मीद लगाए हैं कि लौटेंगे।
नीतीश जी लौटे अपने पुराने भाव में, स्वास्थ्य उनका ठीक हो, वो मैं कामना करता हूँ।
अच्छा, आरजेडी में अगर आना चाहेंगे तो उनका स्वागत आप लोग कीजिएगा,
इस सवाल का कोई जवाब ही नहीं है। राजद में कहाँ जगह है अब है
जगह ही नहीं है।
नहीं है, राजद में कोई जगह नहीं।
देखिए, ये हमारे साथ शक्ति सिंह यादव थे, अब जो कि नीतीश कुमार की दीर्घायु की कामना कर रहे हैं कि जहां भी रहें वो स्वस्थ रहें, लेकिन अगर वो राजद में अब आना चाहेंगे नीतीश कुमार तो कह रहे हैं अब उनके लिए जगह नहीं है। ये बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। बाकी आप लोग इनके बातों से कितने असहमत हैं, असहमत हैं, कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया जरूर दर्ज कीजिएगा।
आपका?
आप लोग देख रहे थे DTW 24 news।
हाँ, पार्टी।
धन्यवाद।